हेलो दोस्तों, वीडियो में आपका स्वागत है और आज हम बनाएंगे होल व्हीट Bread, वो भी American Micronic Atta और Bread Maker में। तो हम बनाएंगे एक किलो होल व्हीट Bread, तो उसके लिए हमें लगेगा 1.75 कप्स का मैदा। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे 1.75 कप्स। तो आपको मेजरिंग कप दिया जाता है, तो इस हिसाब से हमने पौने दो कप मैदा इसमें ऐड किया है। तो उसमें हम ऐड करेंगे पौने दो कप आटा, यानी कि 1.75 कप होल व्हीट फ्लावर। तो आपको पौने दो कप आटा इसमें ऐड कर लेना है। तो 250 ग्राम आटा और 250 ग्राम मैदा हमने इसमें ऐड कर लिया है। तो नॉन स्टिक ब्रेड पैन में आप ऐड कर सकते हैं 320 एम एल पानी, या फिर आप आधा पानी और आधा मिल्क ऐड कर सकते हैं, यानी कि हम ऐड करेंगे 160 एम एल मिल्क और ऐड करेंगे 160 एम एल पानी। और फिर इसी मिश्रण में हम ऐड करेंगे डेढ़ स्पून सॉल्ट। तो डेढ़ स्पून सॉल्ट हम इसमें ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे और इसमें ऐड करेंगे साढ़े तीन स्कूप शक्कर, यानी कि 3.5 स्कूप शुगर। तो इसमें शुगर ऐड करेंगे। तो शक्कर ऐड करने के बाद आप इसमें ऐड कर सकते हैं तीन स्कूप ऑयल, या फिर अगर आपको बटर पसंद है तो आप बटर भी ऐड कर सकते हैं। तो हमने ऑयल की जगह बटर यूज़ किया है। अभी इसमें हम ऐड करेंगे आटा और मैदा का मिक्सचर। तो जो मिश्रण है मैदा और आटा का, वो हम इसमें डालेंगे। तो इस तरह से आपको ये पूरा मिश्रण डाल देना है। और ये मिश्रण डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो स्पून इंस्टेंट यीस्ट। तो ख्याल रखें कि आप इंस्टेंट यीस्ट ड्राई आटे के ऊपर ही डालिए। तो इस तरह से हम ऐड करेंगे दो स्पून इंस्टेंट यीस्ट। तो यीस्ट ऐड करने के बाद हमें लिड ओपन करना है। प्रॉपरली जो ब्रेड पैन है उसको फिक्स कर लेना है। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन से आप ये नॉन स्टिकी ब्रेड पैन अटैच कर सकते हैं आटा और Bread Maker में आसानी से। फिर लिड बंद कर सकते हैं। आप देख सकते हैं प्रॉपरली अटैच हो गया है। तो बहुत ही आसान है इसे यूज़ करना। तो हम बना रहे हैं होल व्हीट Bread, वो भी वन के जी। तो हम मेनू बटन यूज़ करेंगे, वो भी पाँच बार, क्योंकि पाँच नंबर पे सेट है होल व्हीट Bread. तो पाँच बार दबाने के बाद आप देख सकते हैं पाँच नंबर आ गया है, ऑटोमेटिकली टाइम भी आ गया है। वेट से हमने सिलेक्ट किया है वन के जी और हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे क्रस्ट का कलर। तो हमने सिलेक्ट किया है डार्क क्रस्ट कलर। तो टाइम ऑटोमेटिकली सेट हो जाता है और हमने स्टार्ट बटन दबा दिया है। और आप देख सकते हैं नीडिंग प्रोसेस, यानी कि आटा गूंदने का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गया है और ऑटोमेटिकली पूरा प्रोसेस हो जाता है, आपको कोई भी बटन दबाने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले ये American Micronic का आटा और Bread Maker, ये जो मिक्सचर है उसको प्रॉपरली नीड करेगा। तो इस तरह से ऑटोमेटिकली ये नीड करेगा, आपको बस देखना है।
आप लिड भी क्लोज कर सकते हैं और देख सकते हैं, आपको दिखाने के लिए हमने लिड ओपन रखा है। तो हमने इस American Micronic Atta और Bread Maker का रिव्यू भी किया है, अनबॉक्सिंग भी किया है, तो वो भी वीडियो हमने बनाया है, तो डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, तो वो भी ज़रूर देखिए। आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरह से ये मिश्रण मिक्स हो रहा है, गूंद रहा है ये आटा। तो सबसे बढ़िया बात है कि आपकी जो मेहनत होती है आटा गूंदने की वो बच जाती है, आपका हाथ ख़राब नहीं होता है, बहुत यूज़फुल है। आपको बस वो मिश्रण ऐड करना है, बटन दबाने हैं और बस बैठ जाना है। तो मिश्रण गूंदने के बाद फर्मेंटेशन होता है, तो वो सेकंड प्रोसेस है। टोटल चार घंटे लगते हैं, तो आप दूसरा भी काम कर सकते हो। तो इसके बाद फर्मेंटेशन होता है और हमारी Bread बेक हो जाती है। तो आप देख सकते हैं पूरा प्रोसेस हो गया है, चार घंटे हो गए हैं। तो चार घंटे के बाद बीप साउंड आता है और आपकी प्रोसेस ख़त्म हो गई, आपको नोटिफिकेशन आ जाता है। तभी हम लिड ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी Bread रेडी है। वाह, होल व्हीट Bread, वो भी वन के जी हमारी रेडी हो गई है। तो चलिए आसानी से हम ये बकेट निकालते हैं। तो ये नॉन स्टिकी पैन है, तो कूल डाउन होने के बाद आप इसे निकाल सकते हो। आप देख सकते हैं आसानी से हमारा जो होल व्हीट Bread है वो बन गया है। वाह, क्रस्ट कलर भी आ गया है, कितना सुंदर दिख रहा है ये Bread. वो भी घर पे आप बना सकते हैं, पौष्टिक Bread. तो हमारा फ्रेश और ready to eat whole wheat bread one K G ready है। तो बहुत ही आसान है American Micronic Atta और Bread Maker में होल व्हीट Bread बनाना। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और आपका एक्सपीरियंस बताएं कमेंट सेक्शन में। अगर आपको ये आटा और Bread Maker खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आपको बहुत ही बढ़िया डिस्काउंट मिल जाएगा। तो वीडियो ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल पर अगर आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलिए ताकि आपको सारे नए वीडियो के अपडेट्स मिल जाएंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।